मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिए, आज हम आप लोगों को कक्षा बारहवीं के भौतिक विज्ञान के लेसन धारिता का टॉपिक उभयनिष्ठ विभव कॉमन पोटेंशियल के बारे में बताने जा रहे हैं। क्या होता है, व्हाट इज कॉमन पोटेंशियल, उभयनिष्ठ विभव। कह रहा है कि हम मानेंगे माना C1 तथा C2 धारिता वाले दो चालक A तथा B है। C1 व C2 धारिता वाले दो चालक A तथा B है, जिन्हें क्रमशः Q1 व Q2 आवेशों से आवेशित किया गया है। दो चालक है A तथा B, जिसकी धारिताएं C1 और C2 है, और उनको जो आवेश दिया गया है वो कितना है, Q1 व Q2 है। तो उसका विभव क्रमशः V1 और V2 हो जाता है। तब Q1 equal C1 into V और Q2 equal C2 into V होगा। पहले का आवेश Q1 equal C1 into V और दूसरे का Q2 equal C2 into V। चालकों का कुल आवेश Q equal Q1 plus Q2 या Q equal Q1 की value C1 into V one plus C two into V two. ये क्वेश्चन नंबर दो हो जाएगा। ये चालक है आपका A B C one V one Q one C two V two Q two A. अब यहाँ पर जोड़ दिया जा रहा है दोनों चालकों को, पहले अलग अलग है, अब जोड़ने के बाद यदि चालकों को नगण्य धारिता वाले तार से परस्पर संयोजित कर दिया जाए, कितना धारिता वाले, नगण्य धारिता वाले तार से इसको क्या कह रहा है, ऐसे तार से इसको जोड़ने के लिए कह रहा है कि नगण्य धारिता वाले तार से हम क्या कर दें, जोड़ दिया जाए। यदि चालकों को नगण्य धारिता वाले तार से परस्पर संयोजित कर दिया जाए तो आवेश का प्रवाह उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होने लगता है, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर, तथा तब तक होता है जब तक दोनों चालकों के विभव समान न हो जाए। कब तक होता है, जब तक कि दोनों का विभव बराबर न हो जाए। यदि संयोजन के पश्चात, संयोजन के बाद चालकों पर आवेश क्रमशः Q1 तथा Q2 dash है तो संयोजन से पहले कितना है, Q1 और Q2, अब संयोजित कर दिया जा रहा है, जोड़ दिया जा रहा है, उसके बाद उस पर विभव बदल गया, बदल कितना हो गया, पहले पर Q1 dash तथा दूसरे पर Q2 dash हो जाता है। तथा चालकों का उभयनिष्ठ विभव भी है, तो अब दोनों जुट गया तो उसका दोनों का पहले तो था we one we to, अब दोनों जुट गया तो उसका एक विभव हो गया, कितना भी। आवेश भी बदल गया Q one dash Q two dash तथा उन दोनों चालकों का जुड़ा हुआ विभव उभयनिष्ठ विभव कितना हो गया, भी हो गया। तो Q1 dash अब चेंज हो गया ना, तो Q1 dash equal हो जाएगा सी वन इंटू we, दोनों का कॉमन विभव भी हो गया, तथा Q two dash equal C two into V. ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा। बदला हुआ वैसे हो जाएगा ना भैया, अब Q one dash equal C one into V, धारता तो वही है लेकिन भी बदल गया ना विभवांतर, Q two dash equal C two into V दोनों हो जाएगा। चालकों के संयोजन के बाद कुल आवेश, अब जोड़ दिए तो कुल आवेश कितना हो जाएगा संयोजन के बाद, Q equal Q one dash plus Q two dash, ठीक, इक्वल अब क्यू वन डैश का मान C one into V plus C two into V, जो बराबर, और we common ले लीजिए तो Q equal V C one plus C two. कह रहा है कि आवेश संरक्षण के नियमानुसार, आवेश संरक्षण नियम क्या है, पहले का आवेश इक्वल बाद में का, आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, केवल उसे एक वस्तु से, एक बॉडी से दूसरे बॉडी पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो वही आवेश संरक्षण के नियम के अनुसार संयोजन से पूर्व चालकों का कुल आवेश बराबर हो जाएगा संयोजन के बाद चालकों का कुल आवेश, पूर्व में जितना है उतना ही बाद में होगा। तो जो बराबर हो जाएगा C one plus C two into V equal, ये बाद वाला C one plus C two into V equal C one into V plus C two into V, ठीक है। अब इसी क्रम हम देखते हैं आगे क्या होता है। कह रहा है तो चालकों का उभयनिष्ठ विभव V equal C one into V plus C two into V by C one plus C two हो जाएगा ना। V equal हो जाएगा C one into V plus C two into V by C one plus C two. इन मानों को ऊपर के समीकरण में रखने पर संयोजन के पश्चात चालकों पर आवेश की मात्राएं Q dash equal Q dash equal C one into C one into V plus C two into V by C one plus C two हो जाएगा। अरे आवेश इक्वल क्या होता है, तो होता है आपका ये सी वन इंटू we, तो ये सी वन इंटू we हो ही गया, और सी वन और वी की वैल्यू ये उभयनिष्ठ विभव C one into V plus C two into V by C one plus C two हो जाएगा। अब तो इसी तरह से क्यू टू डैश के लिए भी हो जाएगा, C two into C one into V one plus C two into V two by C one plus C two हो जाएगा। फोर होएगा, ये फाइव और ये सिक्स हो गया। अब कह रहा है कि समीकरण फाइव से समीकरण सेकेंड का भाग देने पर समीकरण फाइव में समीकरण सिक्स से भाग दीजिए, पाँच में छः से भाग दे दीजिए, तो Q one dash by Q two dash, Q one dash by Q two dash equal C one by C two हो जाएगा। कह रहा है कि संयोजन के पश्चात आवेशों का पुनः वितरण उनकी धारिताओं के अनुपात में होता है। कह रहा है कि संयोजन के पश्चात आवेशों का पुनः वितरण उनकी धारिताओं के अनुपात में होता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका चालकों में जो है कि संयोजन के बाद आवेश। Thanks.